भक्तजनों, प्रणाम और नमस्कार। कल आने वाली shaniwar के दिन, अमावस्या के दिन मात्र एक छोटा सा उपाय करना है भोले बाबा की भोग लगाने के लिए। एक छोटा सा उपाय भक्तजनों, आप लोगों को जिंदगी को सारी समस्याएँ, सारी दुख तकलीफ से छुटकारा दिला सकता है भक्तजनों। तो ये कल तीस तारीख के दिन, shaniwar के दिन ये छोटा सा उपाय भक्तजनों करिए और अपने ज़िंदगी को सफल बनाइए। तो देखिए आप लोग को मैं जो स्क्रीन पे दिखा रही हूँ, ये हमारे आटा है। आटा साफ सुथरी और शुद्ध होनी चाहिए, जूठ काट नहीं होना चाहिए, नमक वाला भी नहीं होना चाहिए। और ये है गुड़, ये इसको हम बारीक तोड़ लेंगे और तोड़ के दोनों को मिक्स करके और इसको हम छोटे-छोटे घी में गुलगुले निकाल लेंगे। सात गुलगुले निकाल लेंगे भोले बाबा के नाम के। और संध्या के समय छः बजकर बीस मिनट पर भोले बाबा के मंदिर में जा कर के भोले बाबा को भोग लगा देना है। इसके बाद वहाँ से दो गुलगुले लाना है, दो गुलगुले लाना है वापिस। और आपके घर में जो भी समस्याएँ हैं, रोग है, दुख है, तकलीफ है, परेशानी है, जो आप अपने मन में श्रद्धा और विश्वास रख करके भोले बाबा के भोग लगाए थे, वही श्रद्धा और विश्वास रखते हुए अपने रोगी आदमी है अगर, तो उसको खिला देना है। वो खाते ही उसके दूसरे दिन ही उसकी रोग दुख बलाय जितनी भी समस्या होगी टल जाएगी। अगर किसी को नौकरी की भी इच्छा है और पुत्र की भी इच्छा है तो उसको ये गुलगुले खिला देना है। भक्तजनों, आने वाले दूसरे महीने में पुत्र प्राप्ति की खुशखबरी सुनने के मिल जाएगा भक्तजनों। तो ये एक छोटा सा उपाय करके भक्तजनों अपने जिंदगी को सफल बनाए। जय भोले बाबा की।